लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
देश की राजधानी दिल्ली में आज से शराब सस्ती होने जा रही है। सूत्रों से मिल रही जानकारी के अनुसार दिल्ली सरकार ने 70 फीसदी कोरोना सेस वापस ले लिया है। इसी के साथ अब दिल्ली में शराब पर 70 प्रतिशत कोरोना टैक्स नहीं लगेगा। हालांकि अब शराब के दाम पर अब कोरोना टैक्स नहीं, लेकिन अब 25 फीसदी वैट लगेगा। जानकारी के अनुसार दिल्ली सरकार ने शराब पर 5 प्रतिशत वैट बढ़ा दिया है। बता दें कि इससे पहले 20 प्रतिशत वैट शराब पर लागू होता था। सरकार ने इससे संबंधित आदेश जारी कर दिए हैं और सरकार द्वारा जारी ये आदेश आज यानी बुधवार से लागू हो जाएंगे। सूत्रों से मिल रही जानकारी के अनुसार बता दें कि राजधानी दिल्ली में 4 मई से लेकर 6 जून तक करीब 304 करोड़ रुपए की शराब की बिक्री हुई है और इस पर सरकार को कोरोना टैक्स के रूप में 210 करोड़ रुपए मिले हैं। हाल ही में रविवार को मुख्यमंत्री केजरीवाल की अध्यक्षता में हुई बैठक में शराब पर कोरोना टैक्स हटाने का निर्णय लिया गया था। गौरतलब है कि दिल्ली में बढ़ते कोरोना संक्रमण के बीच शराब की दुकानों को खोलने का फैसला लिया गया था। इस दौरान शराब की दुकानों पर बड़ी संख्या में लोग उमड़ पड़े। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं किया गया। इसे रोकने के लिए सरकार ने शराब के दाम में 70 फीसदी बढ़ोतरी करने का निर्णय लिया था। बहरहाल बता दें कि दिल्ली में कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या बहुत तेजी के साथ बढ़ती जा रही है, लेकिन सरकार भी इस पर अंकुश लगाने की पूरी कोशिश करती हुई नजर आ रही है।